हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैं आप सभी को फिर से दिखाने वाला हूँ दिल्ली का जंतर मंतर। दिल्ली के जंतर मंतर की एक वीडियो पहले भी मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है। ये वीडियो उस वीडियो का दूसरा पार्ट है। आज मैं आपको फिर से लेकर आया हूँ जंतर मंतर पर। जंतर मंतर यानी गणना करने वाला यंत्र। जंतर मंतर को 1724 में सवाई राजा जयसिंह ने बनवाया था और ये जंतर मंतर उस समय पर ग्रहों, नक्षत्रों, राशियों की लोकेशन, मौसम का अनुमान लगाने में काम आता था। जंतर मंतर की पिछली वीडियो में मैंने जंतर मंतर का एक यंत्र आपको दिखाया था। यहाँ पर ऐसे ऐसे तेरह यंत्र हैं जो अलग अलग चीज़ें मापने में काम आते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको मिश्र यंत्र के बारे में बताया था। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं बचे हुए सभी यंत्रों के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। मिश्र यंत्र के बाद जंतर मंतर का सबसे बड़ा यंत्र है सम्राट यंत्र। ये सबसे बड़ा है, इसीलिए इसको सम्राट यंत्र कहते हैं। इसकी हाइट 70 फीट, इसकी लंबाई 114 फीट, चौड़ाई 10 फीट की है। सम्राट यंत्र समय मापने के काम आता था। इस यंत्र से हम दो सेकंड तक की एक्यूरेसी के साथ समय माप सकते थे। इसकी दो साइड है। ईस्ट साइड वाले स्ट्रक्चर में आप दोपहर से पहले का समय देख सकते थे और वेस्ट साइड में आप दोपहर के बाद का समय पता कर सकते थे। ये एक सनडायल यानी कि धूप घड़ी की तरह काम करता था। इससे पहले भी बहुत सारे सनडायल थे, लेकिन उनकी एक्यूरेसी कम थी, इसीलिए सम्राट यंत्र को बनाया गया था ताकि होरोस्कोप, पंचांग, कुंडलियाँ एक्यूरेसी के साथ बनाई जा सकें। सम्राट यंत्र में 128 फुट लंबा हाइपोटेन्यूज यानी कर्ण, जो कि पृथ्वी की एक्सिस के पैरेलल है और इसका ऊपर वाला हिस्सा नॉर्थ पोल को दर्शाता है। पहले यहाँ पर खड़े होकर देखते थे तो इसका ऊपर वाला हिस्सा पोल स्टार की तरफ इशारा करता था, जिसका मतलब यह हुआ कि ये डायरेक्शन भी बताता था। सम्राट यंत्र एक कंपास की तरह भी काम करता है। सम्राट यंत्र के टॉप पॉइंट पर उस समय पर एक झंडा लगा दिया जाता था, जिससे पता लगाया जाता था कि इस साल कैसी बारिश होने वाली है, बारिश कम होगी या कि बारिश ज़्यादा होगी। मौसम का अनुमान भी उस समय सम्राट यंत्र के द्वारा लगाया जाता था। इस तरह सम्राट यंत्र एक मौसम विभाग की तरह भी काम करता था। सम्राट यंत्र के बाद आपको दिखाते हैं षष्ठमांश यंत्र। सम्राट यंत्र के ईस्ट साइड वाले स्ट्रक्चर में एक और यंत्र बनाया गया है, जिसका नाम है षष्ठमांश यंत्र। ये सीढ़ीनुमा जो बना हुआ है आप देख सकते हैं, ये है षष्ठमांश यंत्र। इस यंत्र में एक अंधेरा कमरा है जो अंडरग्राउंड बनाया गया है। वो अभी आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया है। उसमें जाने के लिए अंदर एक गुफानुमा रास्ता भी है।
ये यंत्र पिन होल कैमरा मैकेनिज्म पर काम करता है। ये यंत्र सूरज की मेजरमेंट में काम आता है। इससे सूरज के जेनिथ डिस्टेंस, उसका डिक्लाइनेशन और डायमीटर जैसी चीज़ें षष्ठमांश यंत्र के द्वारा हम माप सकते हैं। सम्राट और षष्ठमांश यंत्र से आगे जाने पर आपको देखने को मिलेगा जयप्रकाश यंत्र। जय यानी कि राजा जयसिंह और प्रकाश यानी कि लाइट। ये यंत्र राशियों को मापने में काम आता था। ये यंत्र ऊपर से देखने पर कुछ ऐसा दिखाई देगा आपको। उस समय हिंदू और मुस्लिम जानकारों में बहस छिड़ गई कि किन का पंचांग और किन की गणना ज़्यादा ठीक है। हिंदू कहते थे कि उनकी गणना ठीक है और मुस्लिम कहते थे कि उनकी गणना ठीक है। इसलिए राजा जयसिंह ने बहस खत्म करने के लिए इस जयप्रकाश यंत्र का निर्माण करवाया। इस यंत्र में अंदर एक आयरन प्लेट लगी हुई है जो कि सूर्य की पोजीशन को बताती है। इसके बीच में कुछ कटे हुए होल्स हैं। इस यंत्र के दो हिस्से हैं। एक हिस्सा इस साइड आपको दिख रहा है और दूसरा हिस्सा दूसरी साइड में है, वो भी ऐसे ही है। इनमें से एक हिस्सा एक घंटे काम करता था और दूसरे घंटे दूसरी साइड वाला यंत्र काम करता था। इस यंत्र में आपको पता चलता है कि सूरज किस समय किस राशि में है। छः महीने तक एक साइड वाला यंत्र काम आता था और दूसरा दूसरे छः महीने में काम आता था। जयप्रकाश यंत्र के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा राम यंत्र। इस यंत्र को राजा जयसिंह के दादा राम सिंह के नाम पर बनवाया गया था। इसको दो बड़े बड़े सिलेंडर के आकार में बनाया गया है और ये यंत्र भी जयप्रकाश यंत्र की तरह ही दो भागों में बनाया गया है। इनमें से एक सन के लिए बनाया गया है और दूसरा मून के लिए। इनमें से एक यंत्र दिन में काम करता था जब सनलाइट होती थी और दूसरा यंत्र रात को काम करता था जब मूनलाइट पड़ती थी। राम यंत्र के बीच में एक पिलर लगाया गया है और इसके चारों ओर पट्टियां बनाई गई हैं जिन पे मार्किंग भी की गई है। इन पट्टियों की मोटाई छः डिग्री है। टोटल तीस पट्टियां ऐसी बनाई गई हैं, तो तीस गुणा छः करके टोटल एक सौ अस्सी डिग्री बनता है। इनके बीच में जो खाली जगह है, इनकी पट्टियां दूसरे वाले यंत्र मून यंत्र में है। दोनों मिलके कंप्लीट तीन सौ साठ डिग्री बनाते हैं। एक घंटे में एक यंत्र काम करता है और दूसरे घंटे दूसरे यंत्र काम करता है। इसे हम जान सकते हैं कि अर्थ अभी किस पोजीशन पर है। जैसे ही इस पे धूप पड़ती थी या फिर रात को लाइट पड़ती थी, उसके हिसाब से हम इसकी पोजीशन का पता कर सकते थे। चांद यंत्र में चौदह खिड़कियां बंद हैं और सोलह खिड़कियां खुली हुई हैं। जैसे कि हमें पता है कि हिंदू कैलेंडर के अनुसार शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष होते हैं। इन्हीं के हिसाब से इनको डिजाइन किया गया है। इसका उपयोग लूनर कैलेंडर बनाने में होता है और इससे हम मून की पोजीशन का पता कर सकते हैं। इस प्रकार आप दिल्ली के जंतर मंतर में आकर देख सकते हैं कि उस समय पर लोग कैसे राशियों का, कैसे समय का और कैसे मौसम का और भी बहुत सारी चीज़ें कैसे अनुमान लगाते थे। मिश्र यंत्र, सम्राट यंत्र, जयप्रकाश यंत्र, षष्ठमास यंत्र और राम यंत्र उस समय के अजूबे हैं जो उन लोगों ने बनाए थे।
ये सब चीज़ें देखने के लिए। आप लोग भी जंतर मंतर पर जाकर इस अजूबे को देख सकते हो और इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो ये थी जंतर मंतर के बारे में हमारी डिटेल वीडियो। दो वीडियो मैंने जंतर मंतर पर आपके लिए बनाई हैं। दोनों वीडियो देखकर आप जंतर मंतर के बारे में पूरी तरह से जान सकते हैं। दोनों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।